Hello everyone, welcome to electrical department. आज के सेशन में हम लोग Polytechnic 6th semester का subject utilization of electrical energy का दूसरा चैप्टर जो है Electrical heating, इसका दूसरा लेक्चर देखेंगे। इसके पिछले वीडियो में हमने आपको बता दिया था कि Electric heating क्या होता है और इसके क्या क्या एडवांटेज होते हैं। साथ ही हम ये बता रहे थे आपको कि हीटिंग के मेथड कौन कौन से होते हैं, जिसमें आपको रेजिस्टेंस हीटिंग बता रहे थे। तो आज के सेशन में हम आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग रेजिस्टेंस हीटिंग से लेकर Thermostat control circuit तक सभी टॉपिक को वन बाय वन करके कवर करेंगे और सभी टॉपिक को अच्छे से समझा देंगे और नोट्स भी प्रोवाइड कर देंगे। तो ठीक है, तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और वन बाय वन करके सभी टॉपिक को बिल्कुल अच्छे से समझते हैं। देखिए, अब हमको पढ़ना है कि इनडायरेक्ट रेजिस्टेंस हीटिंग मेथड क्या होता है। तो देखिए, इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें क्या होता है, जिस भी पदार्थ को हमको गर्म करना होता है वह पदार्थ डायरेक्ट ताप के संपर्क में नहीं आता है, इसलिए हम इसे अप्रत्यक्ष प्रतिरोध तापन कहते हैं। कहने का मतलब, जिस भी पदार्थ को हम गर्म करते हैं उसमें डायरेक्ट हम मतलब कि इलेक्ट्रिक का फ्लो नहीं कराते हैं। वह जो होता है, जो संवहन या फिर विकिरण, जो हीटिंग ट्रांसफ़र के मेथड होते हैं, संवहन या फिर विकिरण, उन माध्यम से पदार्थ जो होता है गर्म होता है। देखिए, इस विधि में क्या होता है, ताप को हम उत्पन्न करने के लिए एक हीटिंग एलिमेंट लेते हैं जिसका प्रतिरोध काफ़ी हाई होता है और उसमें क्या करते हैं, उसी हीटिंग एलिमेंट में हम विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। और आप लोगों को पता होगा कि जब हम विद्युत धारा को किसी प्रतिरोध से गुजारते हैं तो उससे I²R loss उत्पन्न होता है और यही I²R जो होता है उत्पन्न ऊष्मा होता है। अब हम देखते हैं इसका कंस्ट्रक्शन। तो कंस्ट्रक्शन की बात करें तो इसमें एक चैम्बर होता है और यह चैम्बर जो होता है थर्मल इंसुलेशन से घिरा होता है ताकि बाहर के वातावरण से कोई प्रभाव न पड़े। अब इस चैम्बर में जो रजिस्टिव हीटिंग एलिमेंट होता है उसका प्रतिरोध जो होता है काफ़ी उच्च होता है। जिस पदार्थ को गर्म करना होता है वह डायरेक्ट हीटिंग एलिमेंट के संपर्क में नहीं होता है और गर्म किया जाने वाला पदार्थ हीट ट्रांसफ़र मेथड से गर्म होता है। कहने का मतलब संवहन या फिर विकिरण माध्यम से पदार्थ गर्म होता है। तो अब हम देखते हैं रजिस्टिव हीटिंग एलिमेंट के लिए कौन सा पदार्थ यूज किया जाता है और बाकी यही चित्र आपको एग्जाम में बनाना है अगर एग्जाम में रेजिस्टेंस हीटिंग मेथड आता है। तो अब आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग अगला टॉपिक है आपका मटेरियल फॉर हीटिंग एलिमेंट। यहाँ पर जो आप मटेरियल, जो हीटिंग एलिमेंट होता है उसको कौन से मटेरियल का बना होता है इसको देखना है। देखिए, जो आपका रजिस्टिव हीटिंग एलिमेंट होता है वो उसमें सबसे ज़्यादा हम नाइक्रोम का प्रयोग करते हैं, मतलब कि ऐसे ऐसे पदार्थ का उपयोग करते हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर को सस्टेन कर सके, क्योंकि वहाँ पर हमको ज़्यादा हीट की आवश्यकता होती है तो हम ऐसा मटेरियल यूज करेंगे जो ज़्यादा टेम्परेचर को सस्टेन कर सके। तो यहाँ पर हम नाइक्रोम का प्रयोग करते हैं जो कि क्या होता है 1150 डिग्री सेंटीग्रेड ताप को सहन कर सकता है। और अगला है आपका निकिल क्रोमियम आयरन का प्रयोग करते हैं और इस ये क्या होता है, 950 डिग्री सेंटीग्रेड ताप को सहन कर सकता है। निकिल कॉपर का प्रयोग करते हैं जो कि 100-400 डिग्री सेंटीग्रेड ताप को सहन कर सकता है। अब एक बात आपको बता देते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे कि जैसे आपको वहाँ ये नहीं पूछेगा कि इनडायरेक्ट रेजिस्टेंस हीटिंग क्या होता है ये बताइए, क्योंकि आप लोग फिफ्थ सेमेस्टर का एग्जाम दे चुके हैं और वहाँ पर देखे होंगे कि पेपर का मॉडल बिल्कुल चेंज हो रहा है, सिलेबस के अकॉर्डिंग, सिलेबस से ही पूछा जा रहा है लेकिन सिलेबस से हट के उससे डीप क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो एग्जाम में उम्मीद है कि इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे कि इनडायरेक्ट रेजिस्टेंस हीटिंग मेथड जो होता है उसमें जो हीटिंग मटेरियल यूज होता है वो कौन सा मटेरियल होता है ये आपको बताना होगा, और कौन सा मटेरियल कितना टेम्परेचर को सस्टेन कर सकता है, ये चीज़ें एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये सब चीज़ें आप लोग अपने नोट्स में नोट करते चलिएगा। और इसका pdf जो है अभी मेरे पास नहीं है, केवल आपको pdf से पढ़ा रहे हैं, लेकिन pdf मेरे पास अवेलेबल नहीं है। जैसे ही pdf पूरा कंप्लीट होगा हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। अब सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका अगला टॉपिक है इलेक्ट्रिक ओवन। ये भी रेजिस्टेंस हीटिंग जो है आपका सिलेबस है उसी में है। इलेक्ट्रिक ओवन क्या होता है, देखिए इलेक्ट्रिक ओवन क्या होता है। इलेक्ट्रिक ओवन आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा, कुछ इस प्रकार का इलेक्ट्रिक ओवन दिखता है। इलेक्ट्रिक ओवन जो है बहुत ही पॉपुलर डिवाइस होता है और इसका प्रयोग हम घरों में देखते होंगे, खाद्य पदार्थों को पकाने के लिए, मिट्टी के बर्तन को पकाने के आदि कार्यों में होता है। और जो आपका इलेक्ट्रिक ओवन होता है इसमें एक बटन लगा होता है और इस बटन को घुमाकर हम ताप को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर ताप को कम या ज़्यादा कैसे कर सकते हैं, इसको आगे पढ़ेंगे Thermostat control circuit में, ठीक है। तो अभी इतना जानिए कि इलेक्ट्रिक ओवन जो होता है उसमें एक बटन लगा होता है जिसको घुमाकर मतलब कि हम अपने अनुसार टेम्परेचर को कम या ज़्यादा कर देते हैं। देखिए जिस भी पदार्थ को गर्म करना होता है उस ओवन में उसको रख देते हैं और एक ताप सेट कर दिया जाता है। अब हम बात करते हैं कि जो आपका इलेक्ट्रिक ओवन यानी कि विद्युत भट्टी जो होता है वो वर्क कैसे करता है। देखिए अभी इसके पहले हमने आपको बताया कि इनडायरेक्ट रेजिस्टेंस हीटिंग मेथड क्या होता है। तो जो आपका इलेक्ट्रिक ओवन होता है यह भी इसी सिद्धांत पर कार्य करता है। कहने का मतलब जो इलेक्ट्रिक ओवन होता है इसमें भी हाई रेजिस्टेंस वाला हीटिंग एलिमेंट लगा होता है, और लेकिन जो हीटिंग एलिमेंट होता है इसका आकार जो होता है अलग होता है। कहने का मतलब हम अपने कार्य के अनुसार हीटिंग एलिमेंट को बनाते हैं और उसके हिसाब से यूज करते हैं। तो जो आपका इलेक्ट्रिक ओवन होता है इसमें जो हीटिंग एलिमेंट लगा जाता है वह तार या पत्ती के आकार में होता है। अब हीटिंग एलिमेंट है तो उसका कुछ रेजिस्टेंस होगा, और अगर हम इसमें करंट I flow करा रहे हैं तो उसमें कितना उत्पन्न होगा, I²R। तो यही यहाँ पर बता रहे हैं कि जब हीटिंग एलिमेंट से होकर विद्युत धारा को गुजारा जाता है तो उसमें I²R loss होता है और यही उष्मा का रूप होता है।
इलेक्ट्रिक ओवन के बारे में अब और बता देते हैं आपको कि जो इलेक्ट्रिक ओवन होता है इसकी सबसे अच्छा बात ये होता है कि इनके टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं। जब हमने आपको एडवांटेज ऑफ Electric heating बताया था तभी आपको बताया था कि इलेक्ट्रिक से हीटिंग उत्पन्न करने का सबसे अच्छा एडवांटेज यही है कि इसके टेम्परेचर को कंट्रोल यानी कि हम अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इलेक्ट्रिक ओवन जो होता है इसके भी टेम्परेचर को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, तार या पत्ती के रूप में हीटिंग एलिमेंट का प्रयोग किया जाता है। कहने का मतलब ये है कि जिन ओवन्स में इलेक्ट्रोड का प्रयोग होता है उनके ताप को कंट्रोल हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और लेकिन जो इलेक्ट्रिक ओवन होता है इसमें तार या पत्ती के रूप में हीटिंग एलिमेंट का प्रयोग करते हैं, उनके टेम्परेचर को हम कंट्रोल कर सकते हैं। अब आपके मन में ये सवाल होगा कि जो ये इलेक्ट्रिक ओवन होते हैं इनके टेम्परेचर को हम कंट्रोल कैसे कर लेते हैं। तो अभी आपको बताते हैं कि टेम्परेचर को कंट्रोल कैसे किया जाता है। तो अब हम देखते हैं कि temperature control in resistance oven, कि जो इलेक्ट्रिक ओवन होता है उसके टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं। तो अभी हमने आपको बताया कि जैसे कि मान लीजिए टेम्परेचर कंट्रोल के लिए हम इलेक्ट्रिक ओवन जो होता है उसमें भी एक हीटिंग एलिमेंट का यूज करते हैं और उसका भी कुछ रेजिस्टेंस होता है जिसमें कि करंट हम आई फ्लो कराते हैं तो हमको I²R जो होता है हीट मिलता है। तो आप सोच के देख सकते हैं अगर हम हीटिंग एलिमेंट में जो करंट प्रोवाइड कर रहे हैं इसको, अगर इसके करंट को नियंत्रित कर दें तो इसके टेम्परेचर को भी हम कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो करंट को कंट्रोल करके हम टेम्परेचर को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसके लिए हम निम्न मेथड का यूज करते हैं इलेक्ट्रिक ओवन के टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए। देखिए, टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए हम निम्न मेथड का यूज करते हैं। पहला देखिए जिसमें है हीटिंग एलिमेंट को समांतर व श्रेणी में संयोजन करके, और दूसरा है आपका हीटिंग एलिमेंट की संख्या को बदलकर, और तीसरा है थर्मोस्टेट व ओवरलोड रिले की सहायता से। अब बात करते हैं इलेक्ट्रिक ओवन के एडवांटेज क्या क्या होते हैं, इसके एप्लीकेशंस। तो इलेक्ट्रिक ओवन का यूज़ किया जाता है विभिन्न प्रकार के मील्स मतलब कि भोजन को कुकिंग करने में, मिट्टी के बर्तनों को पकाने में, धातुओं के उष्मा उपचार में, इलेक्ट्रॉनिक उपयोगों में PVC, circuit board, electronic chip आदि को सुखाने में इलेक्ट्रिक ओवन का यूज किया जाता है। यहाँ पर आपको जो भी कंटेंट देखने को मिल रहा है वो बुक का कंटेंट नहीं है, कई जगह से कंटेंट को लेकर लिखा गया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और उतना ही लिखें ताकि एग्जाम में आपको फुल मार्क मिल सके, ठीक है। तो आप लोग ये नोट्स में भी नोट करते चलिए, pdf तब प्रोवाइड करेंगे जब ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। तो अब सिलेबस के अकॉर्डिंग अगला टॉपिक है आपका प्रॉपर्टीज ऑफ हीटिंग एलिमेंट। अभी अपने आपको बताया हीटिंग मेथड, जिसमें डायरेक्ट रेजिस्टेंस हीटिंग मेथड बताया और इनडायरेक्ट रेजिस्टेंस हीटिंग मेथड बताया। दोनों में ही आपने एक चीज़ देखा होगा कि हम एक हीटिंग एलिमेंट का यूज़ करते हैं।
तो हीटिंग एलिमेंट के लिए कौन सा पदार्थ यूज करते हैं इसको तो हमने आपको बता दिया, जैसे नाइक्रोम हो गया, इन सब पदार्थ का यूज़ करते हैं जो ज़्यादा टेम्परेचर को सस्टेन कर सके। लेकिन यहाँ पर सिलेबस में दिया गया है कि जो हीटिंग एलिमेंट हम यूज़ करते हैं उसकी प्रॉपर्टीज़ कौन कौन से उसमें गुण होने चाहिए, इसको पढ़ना है। ठीक है, तो देखिए जो इलेक्ट्रिक ओवन होते हैं, इलेक्ट्रिक हीटर आप लोगों ने देखा होगा, उसमें ताप को हम उत्पन्न करने के लिए हीटिंग एलिमेंट का ही प्रयोग करते हैं। तो जिस भी हीटिंग एलिमेंट का हम यूज़ करते हैं उसका क्वालिटी जो होना चाहिए काफ़ी अच्छा होना चाहिए। कहने का मतलब टेम्परेचर को बढ़ने पर वह जो हीटिंग एलिमेंट होगा वो जल्दी से पिघलना नहीं चाहिए। तो इस प्रकार से कुछ इसके प्रॉपर्टीज़ होते हैं, अब वो देखेंगे। देखिए हीटिंग एलिमेंट जो होता है, हीटिंग एलिमेंट का परफॉर्मेंस और उसका लाइफ इस बात पर निर्भर करता है कि उसमें किस पदार्थ का प्रयोग किया गया है। अतः हीटिंग एलिमेंट के लिए प्रयुक्त मटेरियल में निम्नलिखित गुण होने चाहिए। कहने में जैसे हीटिंग एलिमेंट के लिए हम नाइक्रोम का यूज़ करते हैं तो नाइक्रोम में कौन कौन से प्रॉपर्टीज़ होने चाहिए वो समझना है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। तो जो हीटिंग एलिमेंट है उसके प्रॉपर्टीज़ कुछ इस प्रकार से होना चाहिए कि उच्च विशिष्ट प्रतिरोध, जो उसका पदार्थ का प्रतिरोध, जो विशिष्ट प्रतिरोध जो होना चाहिए वो उच्च होना चाहिए। उच्च गलनांक, हाई मेल्टिंग पॉइंट, इसका गलनांक जो होना चाहिए अधिक होना चाहिए ताकि इसके ताप में वृद्धि होने पर यह पिघल न जाए। इकोनॉमिकल भी होना चाहिए, कहने का मतलब प्रयोग किया जाने वाला पदार्थ का तापमान गुणांक जो होना चाहिए वो कम होना चाहिए। और फ्री फ्रॉम ऑक्सीडेशन, इसका मतलब होता है कि तापमान बढ़ने पर प्रयोग किया जाने वाला पदार्थ ऑक्सीकरण नहीं होना चाहिए। जैसे आपने इनकैंडेसेंट लैम्प पढ़ा था तो उसमें इनर्ट गैस का यूज़ किया जाता है। वो क्या होता है, इनर्ट गैस का यूज हम इसलिए करते हैं ताकि जो टंगस्टन का फिलामेंट लगा होता है बल्ब में, टंगस्टन का फिलामेंट जो बल्ब लगा होता है वो उसका ऑक्सीकरण ना हो। तो जो भी हम हीटिंग एलिमेंट के लिए मटेरियल यूज़ करेंगे उसका ऑक्सीडेशन नहीं होना चाहिए। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि एक हीटिंग एलिमेंट में होने चाहिए। और देखिए ऑक्सीकरण होने से होता क्या है, जब अगर उसका ऑक्सीकरण होता है तो जो भी एलिमेंट आप यूज करेंगे, जो भी मटेरियल आप यूज करेंगे उसके ऊपर जो होता है एक ऑक्सीकृत परत बन जाता है और उस मटेरियल का लाइफ जो होता है वो कम हो जाता है। और अगला इसका प्रॉपर्टीज है कि हाई मैकेनिकल स्ट्रेंथ होना चाहिए। कहने का मतलब जो भी मटेरियल हम यूज करें उसमें उच्च यांत्रिक शक्ति होना चाहिए। नॉन कोरोसिव, कहने का मतलब जो भी मटेरियल हम यूज करें उसका पदार्थ के वातावरण से अगर संपर्क हो तो उसका क्षरण नहीं होना चाहिए। और अगला है इसमें इकोनॉमिकल, कहने का मतलब उसका पदार्थ का जो कॉस्ट हो वो ज़्यादा अधिक नहीं होना चाहिए। तो हम जो हीट को उत्पन्न करने के लिए जो हीटिंग एलिमेंट यूज़ करते हैं उसमें ये सब प्रॉपर्टीज़ होना चाहिए, जैसे कि हाई रेजिस्टेंस, उसका स्पेसिफिक रेजिस्टेंस हाई होना चाहिए, मैकेनिकल स्ट्रेंथ हाई होना चाहिए, नॉन कोरोसिव होना चाहिए, फ्री फ्रॉम ऑक्सीडेशन, ऑक्सीकरण से मुक्त होना चाहिए।
और ये तो आप लोगों को बता चुके हैं कि हीटिंग एलिमेंट को बनाने के लिए हम कौन कौन से मटेरियल का यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं आप, अगर हम नाइक्रोम का यूज़ करते हैं तो नाइक्रोम जो होता है इसका देखिए, इसका रेजिस्टिविटी जो होता है, स्पेसिफिक रेजिस्टिविटी जो होता है 40 माइक्रान ओम सेंटीमीटर होता है। तो इसकी प्रतिरोधकता काफ़ी हाई होता है और इसका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो 1400 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और हीटिंग एलिमेंट को, हीटिंग मटेरियल को बनाने के लिए नाइक्रोम जो होता है सबसे अच्छा और आइडियल मटेरियल होता है। और अगला इसमें कांथाल मटेरियल का यूज़ करते हैं, इसकी प्रतिरोधकता 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर 145 माइक्रान ओम सेंटीमीटर होता है और इसका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो 1500 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जितने भी मटेरियल्स हैं उनकी रजिस्टिविटी काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, उनका टेम्परेचर सस्टेन करने की क्षमता होती है वो भी ज़्यादा हाई होता है। और अगला देखिए इसमें आपका है एक क्यूप्रोनिकल। क्यूप्रोनिकल क्या है, इसका भी प्रतिरोध जो होता है 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर 50 माइक्रान ओम सेंटीमीटर होता है और इसका मेल्टिंग पॉइंट 1280 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो इतना ही आपको अपने नोट्स में भी लिखना है जो यहाँ पर हमने आपको बताया है। मेन यही है आपका कि हाई स्पेसिफिक रेजिस्टेंस होना चाहिए, हाई मेल्टिंग पॉइंट, इकोनॉमिकल और free from oxidisation, high mechanical strength, non corrosive और इकोनॉमिकल। तो ये जो होते हैं हीटिंग एलिमेंट के प्रॉपर्टीज़ होते हैं। अब हम देखते हैं आपका अगला टॉपिक। देखिए जो आपका अगला टॉपिक है सिलेबस के अकॉर्डिंग वो है डोमेस्टिक वाटर हीटर। तो डोमेस्टिक वाटर हीटर होता क्या है इसको हम देखेंगे। देखिए डोमेस्टिक वाटर हीटर जो है आप अभी पढ़े रेजिस्टेंस हीटिंग मेथड से हम हीट को कैसे उत्पन्न करते हैं, तो उसी का एक एप्लीकेशन है डोमेस्टिक वाटर हीटर। देखिए डोमेस्टिक वाटर हीटर आप लोगों ने कभी न कभी ज़रूर देखा होगा कि घरों में पानी को गर्म करने के लिए एक डिवाइस होता है। वो डिवाइस जो होता है विद्युत की सप्लाई से चलता है और पानी को गर्म करता है। इसी डिवाइस को हम लोग वाटर हीटर कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि जो आपका घरेलू हीटर होता है, मतलब कि जो वाटर हीटर होता है, वो एक ऐसा डिवाइस होता है जो हीट ट्रांसफ़र प्रक्रिया द्वारा जल को गर्म करने के लिए ऊर्जा का उपयोग करता है। इसका डेफिनेशन इसी प्रकार से होगा कि घरेलू हीटर जो होता है एक ऐसा युक्ति है जो हीट ट्रांसफ़र प्रक्रिया द्वारा जल को गर्म करने के लिए ऊर्जा का प्रयोग करता है। इसका सबसे अधिक प्रयोग जो होता है घरेलू कार्यों जैसे सफाई के लिए, नहाने के लिए और ठंडी के मौसम में गर्म पानी की बहुत अधिक आवश्यकता पड़ती है। इसके लिए हम डोमेस्टिक वाटर हीटर का यूज़ करते हैं। और आपको ये चीज़ पहले बता चुके हैं, आप लोगों को पता होगा डोमेस्टिक वाटर हीटर क्या होता है, लेकिन उसके बारे में लिखने के लिए जब बोला जाएगा तो आप शायद नहीं लिख पाएंगे, क्योंकि इसके लिए मन में वो वर्ड्स होने चाहिए कि हम क्या लिखना चाहते हैं। तो वही यहाँ पर बता रहे हैं आपको, और बाकी तो आप लोगों को पता होगा डोमेस्टिक वाटर हीटर होता क्या है और कैसे काम करता है।
तो अब हम देखेंगे कि बहुत ही आसानी से अच्छे समझा देंगे आपको कि जो डोमेस्टिक वाटर हीटर होता है इसका वर्किंग प्रिंसिपल, कंस्ट्रक्शन, ये सब चीज़ें देखेंगे। तो इसका कंस्ट्रक्शन की बात करें तो इसमें क्या होता है, एक पानी की एक टंकी होती है और इस टंकी में एक हीटिंग एलिमेंट लगा होता है। अब पानी के तापमान को नियंत्रित करना है तो इसके लिए हम Thermostat control circuit का यूज़ करते हैं, जो कि अभी आपको हम आगे बताएंगे कि Thermostat control circuit होता क्या है। और जो टंकी होता है इसका आउटर भाग जो होता है इंसुलेटिंग मटेरियल का बना होता है। और क्यों इंसुलेटिंग मटेरियल का बना होता है? ताकि जो बाहर का वातावरण है वहाँ पर गर्म है या ठंड है इससे प्रभाव न पड़े। जो आपका वाटर टैंक होगा, जो टंकी होगा, जो पानी रहेगा उसमें अगर पानी का टेम्परेचर ज़्यादा है तो ज़्यादा ही रहेगा और कम है तो कम ही रहेगा, इसलिए इसका आउटर भाग जो होता है वो इंसुलेटिंग मटेरियल का बना होता है। अब यहाँ पर आप लोग डोमेस्टिक वाटर हीटर का डायग्राम देख सकते हैं और यह डायग्राम आपको एग्जाम में बनाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो थर्मोस्टेट लगा है, ये टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए थर्मोस्टेट लगा है। और यहाँ से हम क्या करते हैं, कोल्ड वाटर को इन मतलब कि डालते हैं यहाँ से कोल्ड वाटर, और यहाँ से हॉट वाटर को बाहर निकाल लेते हैं। और यहाँ पर ये देख सकते हैं ये ओवरफ्लो है, मतलब कि टंकी के भरने पर पानी बाहर फ्लो करने लगता है। और ये वाला पार्ट जो आपका इनर टैंक है और ये आपका आउटर केसिंग है, मतलब ये जो देख रहे हैं ये आपका आउटर केसिंग है और यही आपका इंसुलेटिंग मटेरियल है और ये ड्रेन है। और यहाँ पर दो हीटर लगे हैं, हीटर 1 और हीटर 2। जो कोल्ड वाटर यहाँ पर इन करते हैं वो क्या होता है, जब सप्लाई देते हैं इसको, यहाँ पर जब सप्लाई इसमें दिया जाता है तो पानी गर्म हो जाता है और जो आपका हीटर 1 होता है वहाँ से पानी को, हॉट वाटर को निकाल लिया जाता है। इसका अब हम वर्किंग देखते हैं, तब आपको समझ में आ जाएगा कि यह वर्क कैसे करता है। देखिए, जब हम जो डोमेस्टिक वाटर हीटर होता है, मतलब जो जब हम इसको क्या करते हैं सप्लाई देते हैं, तो जो इसमें हीटिंग एलिमेंट लगा होता है वह गर्म होकर उष्मा उत्पन्न करता है। अब उष्मा का जल से संपर्क होता है, इसलिए वह जल भी क्या होता है, गर्म हो जाता है। इस हीटर के ताप को हम नियंत्रित भी कर सकते हैं। जिस ताप पर इसे सेट करते हैं, पानी का तापमान जो होता है सेट किए हुए ताप पर पहुंचने पर थर्मोस्टेट कंट्रोल द्वारा विद्युत सप्लाई कट कर देता है। कहने का मतलब अगर हमने 100 डिग्री सेंटीग्रेड इसका ताप सेट किया है तो जैसे ही वाटर का टेम्परेचर 100 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंचेगा वो क्या कर देगा, कट कर देगा। और जैसे ही पानी का तापमान कम होता है थर्मोस्टेट जो होता है वो विद्युत सप्लाई को ऑन कर देता है। और अगर हम इसके एप्लीकेशंस की बात करें तो इसके अनुप्रयोग जो है, गर्म जल का प्रयोग कुकिंग के लिए, बाथिंग के लिए, क्लीनिंग के लिए और हीटिंग आदि में हम इसका उपयोग करते हैं। देखिए, अब आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग अगला टॉपिक है Thermostat control circuit. ठीक है, तो Thermostat control circuit का एक इंट्रोडक्शन देते हैं, इसके बाद आपको बताते हैं कि Thermostat control circuit होता क्या है।
तो आप लोगों ने कभी न कभी फ्रिज ज़रूर देखा होगा, जिसे रेफ्रिजरेटर भी कहते हैं। फ्रिज को अपने घरों में हम फ्रिज ही बोलते हैं, लेकिन उसका जो टेक्निकल नेम है वो है रेफ्रिजरेटर। तो देखिए, हमारा जो घरों में जो खाद्य पदार्थ होता है वो जल्दी से ख़राब ना हो जाए इसलिए हम फ्रिज का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आप लोगों ने कभी सोचा है कि फ्रिज के अंदर हमेशा जो कोल्ड मतलब कि ठंडापन हमेशा क्यों रहता है और उसका जो टेम्परेचर होता है, उसका जो ताप होता है, उसको हम कैसे कंट्रोल करते हैं? तो आप लोगों ने अपने घरों में अगर फ्रिज होगा तो आपने ज़रूर ध्यान दिया होगा कि फ्रिज में क्या होता है, एक हम निश्चित ताप सेट करते हैं। अब निश्चित ताप सेट करने के बाद क्या होता है, जब फ्रिज ठंडा हो जाता है तो फ्रिज अपने आप बंद हो जाता है। ये जो फ्रिज में आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये एक उदाहरण था कि जो thermostat control circuit होता है वो इसी पर काम करता है कि जिस ताप पर हम किसी भी डिवाइस को सेट करते हैं उतना टेम्परेचर होने के बाद वो डिवाइस बंद हो जाता है अपने आप, और टेम्परेचर कम होने पर डिवाइस फिर अपने आप चालू हो जाता है। तो अगर हम थर्मोस्टेट की डेफिनेशंस की बात करें तो इसका डेफिनेशन कुछ इस प्रकार से होगा और इसी में आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखिए, थर्मोस्टेट जो होता है, thermostat control circuit जो होता है, एक ऐसा युक्ति होता है जिसका प्रयोग ताप को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। कहने का मतलब जो thermostat control circuit होता है वह ताप के प्रति क्या होता है, संवेदनशील, सेंसिटिव होता है और किसी भी अनुप्रयोग में ताप नियंत्रण के लिए लगाया जाता है। तो कहने का मतलब जो thermostat control circuit जो होता है वो ताप टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए लगाया जाता है और थर्मोस्टेट सिस्टम जो होता है उसी के अनुसार उस डिवाइस को ऑन या ऑफ करता है। तो ये होता है thermostat control circuit और इसका यूज हम कहाँ करते हैं, जहाँ भी हमको टेम्परेचर को कंट्रोल करना होता है वहाँ पर हम thermostat control circuit का यूज करते हैं। तो अब हम देखते हैं जो thermostat control circuit होता है वह काम कैसे करता है। तो देखिए, जो thermostat control circuit होता है उसको हम जिस ताप पर क्या कर देते हैं, सेट कर देते हैं, उस तापमान पर यह क्या करता है, ऑटोमेटिक स्विच को ऑफ कर देता है। और जब तापमान सेट तापमान से कम होता है तो यह सर्किट को स्विच ऑन कर देता है, यह एयर टेम्परेचर को सेंस करके पता लगाता है और स्विच को ऑन या ऑफ करता है। कहने का मतलब जैसे thermostat control circuit जिस भी अप्लायंस में या जिस भी अनुप्रयोग में हम यूज़ करते हैं उसमें क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए उसको हम thermostat control circuit लगाकर उसको हम 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर सेट कर दिए, तो जैसे ही उस मतलब कि जैसे मान लीजिए रेफ्रिजरेटर हो गया या आपका डोमेस्टिक वाटर हीटर हो गया, तो उसमें क्या होगा, जैसे ही ताप 100 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंचेगा तो थर्मोस्टेट जो होगा आपका, thermostat control circuit जो होगा वो उसको क्या करेगा, उस जो मतलब डिवाइस होगा आपका उसको ऑफ कर देगा, ठीक है, उसका स्विच ऑफ कर देगा ऑटोमेटिक। और जैसे ही इसका 100 डिग्री सेंटीग्रेड से इसका ताप कम होगा वह स्विच को ऑन कर देगा। तो इस हिसाब से आपका thermostat control circuit जो होता है वो।
तो आपका जो thermostat control circuit होता है वो इस प्रकार से बनता है, वो इस प्रकार से काम करता है। बाकी इसका डायग्राम बहुत बड़ा है इसलिए हमने डायग्राम आपको नहीं बताया, इसका डायग्राम भी आप लोग एग्जाम में बना सकते हैं thermostat control circuit का। अब हम देखते हैं इसका एप्लीकेशन। तो thermostat control circuit का यूज़ कहाँ किया जाता है? तो इसका प्रयोग जो होता है हीटिंग या कूलिंग में होता है, हीटिंग पंप में होता है, फ्रिज में इसका उपयोग किया जाता है और उन सभी उपकरण में इसका उपयोग किया जाता है जिसमें हमको ताप को नियंत्रित करना होता है। तो इसी के साथ आज का सेशन एंड होता है। मतलब कि जो आपका रेजिस्टेंस हीटिंग मेथड था उसमें जितने भी टॉपिक थे हमने आपको बता दिए। अब जो आपका अगला होगा वो है इंडक्शन मेथड जो होता है, शायद इंडक्शन मेथड करके टॉपिक है, जो भी होगा उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ठीक है, तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।